पृष्ठ संख्या एक सौ छियासठ।
Ghazal.
कहाँ तो तय था चिरागां हरेक घर के लिए, कहाँ चिराग मयस्सर नहीं शहर के लिए।
यहाँ दरख्तों के साए में धूप लगती है, चलो यहाँ से चलें और उम्र भर के लिए।
ना हो कमीज तो पाँवों से पेट ढक लेंगे, ये लोग कितने मुनासिब हैं इस सफ़र के लिए।
खुदा नहीं न सही, आदमी का ख्वाब सही, कोई हसीन नज़ारा तो है नज़र के लिए।
वे मुतमईन हैं कि पत्थर पिघल नहीं सकता, मैं बेकरार हूँ आवाज़ में असर के लिए।
तेरा निज़ाम है सिलदे ज़ुबान शायर की, ये एहतियात ज़रूरी है इस बहर के लिए।
जिए तो अपने बगीचे में गुलमोहर के तले, मरे तो गैर की गलियों में गुलमोहर के लिए। पृष्ठ संख्या एक सौ सड़सठ।
अभ्यास।
Ghazal के साथ। एक, आखिरी शेर में गुलमोहर की चर्चा हुई है। क्या उसका आशय एक खास तरह के फूलदार वृक्ष से है या उसमें कोई सांकेतिक अर्थ निहित है? समझाकर लिखें।
दो, पहले शेर में चिराग शब्द एक बार बहुवचन में आया है और दूसरी बार एक वचन में। अर्थ एवं काव्य सौंदर्य की दृष्टि से इसका क्या महत्व है?
तीन, Ghazal के तीसरे शेर को गौर से पढ़ें। यहाँ दुष्यंत का इशारा किस तरह के लोगों की ओर है?
चार, आशय स्पष्ट करें। तेरा निज़ाम है सिलदे ज़ुबान शायर की, ये एहतियात ज़रूरी है इस बहर के लिए।
Ghazal के आसपास। एक, दुष्यंत की इस Ghazal का मिजाज मिजाज बदलाव के पक्ष में है। इस कथन पर विचार करें।
दो, हमको मालूम है जन्नत की हकीकत, लेकिन दिल के खुश रखने को गालिब ये ख़याल अच्छा है।
दुष्यंत की Ghazal का चौथा शेर पढ़ें और बताएँ कि गालिब के उपर्युक्त शेर से वह किस तरह जुड़ता है।
तीन, यहाँ दरख्तों के साये में धूप लगती है।
यह वाक्य मुहावरे की तरह अलग-अलग परिस्थितियों में अर्थ दे सकता है। मसलन, यह ऐसी अदालतों पर लागू होता है जहाँ इंसाफ नहीं मिल पाता। कुछ ऐसी परिस्थितियों की कल्पना करते हुए निम्नांकित अधूरे वाक्यों को पूरा करें। पृष्ठ संख्या एक सौ अड़सठ। क।
यह ऐसे नाते रिश्तों पर लागू होता है।
ख, यह ऐसे विद्यालयों पर लागू होता है।
ग, यह ऐसे अस्पतालों पर लागू होता है।
घ, यह ऐसी पुलिस व्यवस्था पर लागू होता है।
शब्द छवि, यानी उपलब्ध,
मयस्सर, दरख्त,
यानी पेड़,
मुतमईन,
यानी इत्मीनान से आश्वस्त, यानी बेचैन, आतुर, यानी राज या शासन, यानी सावधानी, यानी छंद,
बेकरार, निज़ाम, एहतियात, बहर, असर।
यानी प्रभाव।